Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's VIDEO LECTURE we will solve multiple choice question test number 66 and our today's topic is a heat transfer. So heat transfer की जो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रॉम PHARMACEUTICS, और उसमें से जो आर्टिकल चॉइस जो क्वेश्चन है वो हर साल अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि चाहे वो GPAT की एग्ज़ाम हो, NIPER हो, DI या फिर PHARMACIST एग्ज़ाम के अंदर आप हीट ट्रांसफ़र रिलेटेड भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो हीट ट्रांसफ़र मतलब कि जब कोई हीट है वो one medium to another medium के अंदर एंटर होती है, कि लाइक जो सूर्य के अंदर जो गर्मी होती है, जो ये यहाँ पे है सन, कि जो सूर्य तो हमसे काफ़ी दूर है बट उसकी जो गर्मी है वो हमारे तरफ पहुँचती है। तो वो जो ट्रांसफ़र होता है हीट का, कि सूर्य के अंदर जो गर्मी है वो हमारी पृथ्वी तक पहुँचती है, तो वो किस तरह से पहुँचती है, तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं ये इंफ्रारेड वेव्स। वैसे ही समझो कि हम कोई पानी गर्म कर रहे हैं, तो पानी गर्म कर रहे होते तब नीचे जो हमने जो बर्नर रखा है, तो बर्नर के कारण ये जो कंटेनर है वो गर्म होता है, और वो कंटेनर गर्म होने के बाद उसके अंदर रहा पानी गर्म होता है। और समझो कि ये बर्नर के आसपास समझो कि आप दूर अपना हाथ रखो तो भी आपको जो एहसास होता है गर्मी का। तो जब आप के पास जो हीट आती है आपके हाथ के पास, वो आती है ड्यू टू द रेडिएशन। कि समझो कि बर्नर के पास आपका हैंड वगैरह है, तो आपका जो हैंड है, आपका जो हाथ है वो थोड़ी सी गर्मी का अनुभव करेगा। That is due to the heat transfer radiation की रेडिएशन के थ्रू, की जैसे सूर्य की जो गर्मी है वो हमारी पृथ्वी तक पहुंचती है और उसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल है वो है इंफ्रारेड वेव्स की, जो एक टाइप का रेडिएशन है। तो इस तरह से हमें गर्मी लगती है किसी भी बर्नर के पास होते हैं या फिर हम कहीं कैंप फायर वगैरह करते हो, लकड़ियाँ वगैरह जलाई हो और उसके पास हम बैठते हैं तो भी हमें दूर से भी गर्मी का एहसास होता है due to this heat transfer mechanism radiation. फिर जब डायरेक्ट कांटेक्ट में मॉलिक्यूल्स होते हैं कि लाइक ये जो बर्नर है उसके कांटेक्ट में डायरेक्टली ये जो हमारा कंटेनर है वो कांटेक्ट में आ रहा है, तो वो जो गर्म हो रहा है डायरेक्टली वो ड्यू टू द कंडक्शन कि heat transfer by direct contact, heat transfer by ये है डायरेक्ट कांटेक्ट।
कि डायरेक्टली इसके कांटेक्ट में आ रहा है और हीट ट्रांसफ़र जो है वो पॉइंट ए से लेकर पॉइंट बी तक पहुंचता है तो वो है कंडक्शन। और कन्वेक्शन के जैसे वाटर के मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं कि सबसे पहले जो वाटर के मॉलिक्यूल्स ये हॉट जो सरफेस है उसके कांटेक्ट में होते हैं वो गर्म होते हैं, फिर वो अपनी हीट अपने पास रहे दूसरे मॉलिक्यूल्स को भी ट्रांसफ़र करते हैं। तो इस तरह से जो ट्रांसफ़र होता है वो है कन्वेक्शन। तो यहाँ पे जो अंदर वाटर के मॉलिक्यूल्स जो गर्म हो रहे हैं वो कन्वेक्शन के कारण, फिर ये जो कंटेनर जो गर्म हो रहा है ड्यू टू द कंडक्शन, और आप समझो कि उसके नज़दीक खड़े हैं और आपके हाथ या फिर आपकी बॉडी को जो गर्मी का एहसास होता है वो ड्यू टू दिस रेडिएशन। तो इसी तरह से एक ही एग्जांपल से हम तीनों कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं हीट ट्रांसफ़र के। तो इसी के रिलेटेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। ये VIDEO LECTURE पार्ट 66 के अंदर MCQ TEST SERIES जो हमारे चालू है उसका ये पार्ट 66 है। तो सब्सक्राइब करिए चैनल को, प्रेस करिए bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. PHARMAROCKS का ऐप अब अवेलेबल है, तो अगर आप एंड्रॉयड ऐप यूज़ कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर पर से, अगर आपके पास आईफोन है तो आईफोन के अंदर भी ऐप को एक्सेस कर सकते हैं। आपको ऐप स्टोर पर से भी PHARMAROCKS की ऐप मिल जाएगी। लिंक्स हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। तो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में आपको टेस्ट सीरीज़ मिलेगी कि जिसके अंदर आप GPAT के लिए, NIPER, DI या फिर PHARMACIST एग्जाम के लिए ONLINE TEST SERIES सॉल्व कर सकते हैं। As well as you will access the study material, test series and the VIDEO LECTURE on app. To get this facility on app PHARMAROCKS, Android app on Google Play, Apple iPhone app on App Store. So MCQ TEST number 66 है हीट ट्रांसफर, सब्जेक्ट रहेगा PHARMACEUTICS, और उसमें भी स्पेशली जो फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग का ये मेन कॉन्सेप्ट है heat transfer, as well as physical PHARMACEUTICS में भी ये पॉइंट आता है हीट ट्रांसफर का, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है हमारे पास कि which of the following is the transfer of thermal energy by the actual motion of the medium itself. The medium in motion is usually a gas और लिक्विड। कि गैस और लिक्विड के मॉलिक्यूल्स जो है वो ये टेक्निक से हीट ट्रांसफर करते हैं। तो ऑप्शंस दिए हैं चार हमारे पास, convection, conduction, radiation and none of this. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो आपको सबसे पहले तो समझना जरूरी है, तो वो समझो कि थर्मल एनर्जी का जो ट्रांसफर हो रहा है यहाँ पे, transfer of the thermal energy.
by actual motion. तो आपको जो वर्ड समझने हैं एग्जामिनेशन के लिए, तो ये वर्ड आपको ध्यान रखना है कि हीट ट्रांसफ़र हो रही है एक्चुअल मोशन के कारण ऑफ द मीडियम इटसेल्फ, कि जो मीडियम होता है उसकी एक्चुअल मूवमेंट के कारण ही डायरेक्टली हीट ट्रांसफ़र हो रही है। एंड वो जो मीडियम है आपके पास वो है गैस या फिर लिक्विड है, गैस या फिर लिक्विड है। तो अब आपको याद करना है कि जो मैंने फर्स्ट टाइटल स्लाइड में आपको जो डायग्राम के अंदर समझाया कि ये जो कंटेनर था वो सॉलिड है और वो सबसे पहले गर्म हो रहा है नीचे बर्नर के कारण कि वो कंडक्शन हुआ, फिर वो कंटेनर के अंदर रखा हुआ जो पानी है वो गर्म हो रहा है, वो है कन्वेक्शन, और जो आप उसके पास खड़े और आपको गर्मी का एहसास हो रहा है तो वो है रेडिएशन। तो इससे आपने उसका सही आंसर आपको पता चला होगा और सही आंसर है कन्वेक्शन, बिकॉज यहाँ पे हो रहा है कन्वेक्शन, कि कन्वेक्शन जो है इस तरह से कि ये जो वाटर के जो मॉलिक्यूल्स हैं, वाटर के मॉलिक्यूल्स जो है वो गर्म हो रहे हैं और वो है एक लिक्विड मीडियम। लिक्विड मीडियम जो है वो कन्वेक्शन के कारण जो गर्म हो रहा है, बिकॉज सबसे पहले यहाँ पे जो गर्म हो रहा है वो है, सबसे पहले जो बर्नर लगाएंगे तो बर्नर के कारण ये कंटेनर जो है वो गर्म हो रहा है और ये कंटेनर के कांटेक्ट में रहे वाटर के जो मॉलिक्यूल्स है वो सबसे पहले गर्म होंगे, फिर ये मॉलिक्यूल उसके आसपास रहे दूसरे मॉलिक्यूल्स को अपनी हीट ट्रांसफ़र करेगा। तो इन दोनों के बीच में कोई मीडियम है कि लाइक ये साइड है बर्नर है, बीच में ये सॉलिड एक हमारा लेयर है, तो बर्नर के कारण पहले सॉलिड गर्म हो रहा है और उसके बाद हमारा ये लिक्विड या फिर समझो कि गैस है तो गैस गर्म हो रहा है। तो ये जो हीट ट्रांसफर होगा डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं है। Conversion is the transfer of thermal energy by the actual motion of the medium itself. यहाँ पे मीडियम की जो इसके पार्टिकल्स क्या कर रहे हैं, मोशन कर रहे हैं कि एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल को अपनी हीट ट्रांसफर करेगा through the motion. And the medium in motion is usually a gas और लिक्विड, कि जो मोशन करेगा जो मीडियम वो होगा गैस और liquid. So convection is the most important heat transfer process for liquid and gases.
तो ये आपको याद रखना है कि जब हीट ट्रांसफ़र किसी गैस के अंदर होती है, किसी लिक्विड्स के अंदर होती है, तो वो कहा जाता है कन्वेक्शन। इवन आप देख सकते हैं कि जो डायरेक्टली आपने कोई भी पानी जो रखा है इस तरह से गर्म होने के लिए, तो वो कन्वेक्शन के कारण हमेशा गर्म होता है। इवन एटमॉस्फेयर के अंदर जो गैसेस होते हैं, एटमॉस्फेयर के अंदर जो एयर है वो जो गर्म होती है ड्यू टू दिस रेडिएशन, तो वो भी कन्वेक्शन के कारण कि एक मॉलिक्यूल गर्म होता है, फिर उसके आसपास रहे दूसरे मॉलिक्यूल्स को अपनी हीट ट्रांसफ़र करता है और वो फिर आगे जाके गर्म होते हैं। तो ये है हीट ट्रांसफ़र के मैकेनिज्म कन्वेक्शन। आगे सॉल्व करते हैं next question number two. It is the transfer of thermal energy by molecular action. यहाँ पे ये वर्ड है कि molecular action without any motion of the medium, without any motion of the medium, मतलब कि जो मीडियम है वो मोशन नहीं कर रहा है, वो प्रॉपर एक जगह पे फिक्स है। ऑप्शंस दिए हैं कन्वेक्शन, कंडक्शन, रेडिएशन और नन ऑफ दिस। तो यहाँ पे जो बात है कि मोशन नहीं कर रहा है, विदाउट एनी मोशन, तो सही आंसर बनेगा उसका ऑप्शन नंबर बी कंडक्शन। तो कंडक्शन, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो स्पेशली जो सॉलिड्स जो होते हैं, स्पेशली जो सॉलिड्स जो गर्म होते हैं, कि सॉलिड कि सॉलिड की जब हम अरेंजमेंट देखें तो उसके अंदर पार्टिकल्स जो होते हैं, उसके सॉलिड के जो पार्टिकल होते हैं वो रहते हैं फिक्स और वो मूवमेंट नहीं करते, नॉन मूवेबल, जिसके कारण हमें पता है कि सॉलिड्स जो होते हैं उनकी का डेफिनेट शेप होता है एंड डेफिनेट उनका होता है proper volume and non movable होते हैं। उनके जो पार्टिकल्स है वो इस तरह से कि समझो कि ये सॉलिड है तो उसके अंदर सभी पार्टिकल इस तरह से एक दूसरे के साथ क्लोज कांटेक्ट में होते हैं कि कम्प्लीटली एक दूसरे के साथ क्लोजली पैक होते हैं सॉलिड के अंदर। तो उसके अंदर जो हीट ट्रांसफ़र होती है वो एक दूसरे के मॉलिक्यूल्स के डायरेक्ट कांटेक्ट से होती है without any type of motion. तो कंडक्शन से heat transfer of thermal energy by molecular action. Molecular action इसलिए कि समझो कि सबसे पहले ये वाला मॉलिक्यूल गर्म होता है, तो फिर ये क्या करेगा, उसके आसपास रहे दो मॉलिक्यूल्स को अपनी हीट ट्रांसफ़र करेगा, बट यहाँ पे मोशन नहीं हो रही है, वो अपनी जगह पे फिक्स है। और फिर धीरे धीरे सभी मॉलिक्यूल्स एक दूसरे की हीट ट्रांसफ़र करेंगे और आगे जाके वो पूरा जो है वो गर्म हो जाएगा। तो सबसे पहले समझो कि यहाँ पे पॉइंट हम लिखे तो स्टार्टिंग पॉइंट समझो कि कोई आप ग्लास रोड को भी गर्म कर रहे हैं कि ग्लास रोड की साइड ए है और ये साइड बी है और यहाँ पे आपने जो है वो बर्नर लगा के उसको कर रहे हैं गर्म। तो हीट ट्रांसफ़र जो है वो ये तो सॉलिड है, तो ए से लेकर बी की डायरेक्शन में हीट जो है वो ट्रांसफ़र होगी और वो मैकेनिज्म होगी कंडक्शन की। ये जो मैकेनिज्म रहेगी वो रहेगा कंडक्शन की। जो ग्लास रॉड है वो कंडक्शन के कारण जो है वो गर्म होगा। तो धीरे धीरे ये जो मॉलिक्यूल्स, ये फर्स्ट मॉलिक्यूल, फिर ये सेकंड हम देखें, ये थर्ड, फोर्थ, तो मॉलिक्यूल्स मूवमेंट नहीं करेंगे बट एक दूसरे को अपनी जो हीट है वो ट्रांसफ़र करेंगे। और ये जो मॉलिक्यूल्स हम यहाँ पे जस्ट आपकी एक्सप्लेनेशन के लिए ड्रॉ कर रहे हैं कि इतने मॉलिक्यूल्स वहाँ पे सेटअप है, एक दूसरे के साथ क्लोजली कांटेक्ट में है। तो ये बर्नर के कारण, बर्नर की जो हीट है वो सबसे पहले फर्स्ट मॉलिक्यूल को लगेगी, फिर वो ट्रांसफ़र होगी सेकंड, फिर थर्ड, फोर्थ। वैसे ये इस तरह से ए से लेकर बी की डायरेक्शन में हीट जो है वो पहुंचेगी। और यहाँ पे जो मीडियम है वो विदाउट एनी मोशन, because ये सॉलिड है और सॉलिड के अंदर हमें पता है उनका शेप एंड वॉल्यूम फिक्स होता है, ऑलवेज नॉन मूवेबल होते हैं उसके पार्टिकल्स, और हमेशा जो सॉलिड है वो कंडक्शन से जो है वो खासकर गर्म होते हैं। कन्वेक्शन की जब ये सॉलिड के जो कोई कंटेनर बनाया हो और वो फिर उसके कांटेक्ट में रहे मटेरियल गर्म होके, समझो कि ये जो सॉलिड का, ये सॉलिड पूरा जो कंटेनर है उसके अंदर रहा जो ये वाटर है वो वाटर के मॉलिक्यूल्स गर्म हो रहे हैं, तो वो हो रहे हैं ड्यू टू दिस कन्वेक्शन। तो ये था simple mechanism and explanation of conduction. Next point है कि conduction can occurs in solid, liquid and gases, but it is usually most important in solid. Usually most important in solid.
डायरेक्ट कांटेक्ट से कई बार जो है वो लिक्विड या गैसेस भी गर्म होते हैं, बट सबसे ज़्यादा इसके जो केसेस जो हम देखें तो वो होते हैं specially in solid, because solid के जो मॉलिक्यूल्स है ये कंडीशन फॉलो करते हैं कंडक्शन की, without any motion of the medium. Medium motion नहीं करता। जबकि आप देखो कि गैसेस, तो गैसेस का इंडेफिनिट शेप है, ना ही उनका कोई शेप है, ना ही कोई वॉल्यूम है। सेम लाइक that water या फिर लिक्विड के देखें तो वो भी उसके मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से काफ़ी दूर होते हैं और वो जो उनका जो वॉल्यूम है वो इनडेफिनेट होता है। वॉल्यूम हम जो भी कंटेनर के अंदर उसको ट्रांसफ़र करते हैं उसका वॉल्यूम वो ऑक्यूपाई करते हैं। तो ये था हीट ट्रांसफ़र का मैकेनिज्म। क्वेश्चन थ्री है कि law associated with the heat transfer. Very very most IMP questions. Options दिए हैं Fick's law, Griffin's law, Fourier's law and all of the above. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है कि लो कि कौन सा लो एसोसिएटेड है हीट ट्रांसफर के साथ, तो उसका सही आंसर है फूरियर्स लॉ। कि हम कहते हैं कि Fourier's law of heat transfer कहा जाता है, Fourier's law of a heat transfer. तो ये जो लॉ है फूरियर्स लॉ की जो हीट ट्रांसफ़र के लिए काफ़ी पॉपुलर है, वो प्रपोज करता है रेट ऑफ हीट ट्रांसफ़र, कि जो हम रेट कैलकुलेट करते हैं कि कौन से रेट से हीट ट्रांसफ़र हो रही है, रेट ऑफ हीट ट्रांसफ़र के लिए है। और ये जिसका जो स्टेटमेंट है कि rate of heat transfer is proportional to the temperature gradient present in a solid. तो यहाँ पे वो वाला एग्जाम्पल जो है वो कंसिडर होता है कि अभी जो हमने बात की कि ये कोई ग्लास रॉड है और ये ग्लास रॉड के दो जो एंड है, एंड ए है और ये वाला एंड बी है। यहाँ पे हमने बर्नर जो है वो लगाया हुआ है और यहाँ से मटेरियल हमारा जो है सॉलिड गर्म हो रहा है। तो यहाँ पे समझो कि टेम्परेचर है 70 डिग्री सेल्सियस, बिकॉज यहाँ पे ये फर्स्ट मॉलिक्यूल अभी गर्म हो रहा है। सेंटर पॉइंट हम देखें तो वो टेम्परेचर होगा थोड़ा सा कम, बिकॉज अभी ये ग्लास रॉड रूम टेम्परेचर पे था। तो सेंटर पॉइंट में शायद देखूँ तो वो टेम्परेचर एटलीस्ट 30 डिग्री जितना टेम्परेचर होगा नॉर्मल।
और यहाँ पे भी मैं एंड पॉइंट देखूँ तो समझो कि शायद 27 जितना होगा, बिकॉज थोड़ा थोड़ा भी हीट ट्रांसफ़र होना स्टार्ट हुआ है। तो जो रेट है, रेट ऑफ हीट ट्रांसफ़र, कि कितनी रेट से हीट जो है वो ट्रांसफ़र होगी पॉइंट ए से पॉइंट बी के बीच में, तो वो रहेगी proportional to the temperature gradient. कि ये साइड जो टेम्परेचर है उसको मैं लिख रहा हूँ टी वन और ये साइड जो टेम्परेचर है टी टू, तो टी वन और टी टू के बीच में जो डिफरेंस होगा कि जिसको मैं, अ, डी टी लिखूँ कोई स्मॉल फ्रेगमेंट पे, कि समझो कि ये पॉइंट से लेकर ये पॉइंट के बीच में जो टेम्परेचर है उसको मैं डी टी लेता हूँ और जो पूरा टेम्परेचर डिफरेंस है उसको मैं डेल्टा टी भी लिख सकता हूँ। Delta T is equal to T two minus T one, ऐसा भी हम कर सकते हैं। तो ये जो टेम्परेचर का जो ग्रेडियंट होता है, डिफरेंस होता है, उसके प्रोपोर्शनल टू होता है ये हीट ट्रांसफ़र। तो ये लॉ जो है वो फूरियर्स ने दिया था। तो Fourier's law states that the rate of heat transfer is proportional to the temperature gradient present in a solid. तो ये जो लॉ में से और एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो वो हम देखते हैं कि ये वाला हमने डायग्राम देखा था कि यहाँ पे जो हीट ट्रांसफ़र है इसका D Q by D T हम लिखते हैं, और कि क्यू मतलब कि जो ट्रांसफ़र हो रही हीट और कितनी यूनिट लेंथ के अंदर कितने यूनिट टेम्परेचर का ग्रेडियंट है। तो रेट ऑफ हीट ट्रांसफ़र है D Q by D T और ये है temperature gradient, small D T small D capital T by D X. तो वो फार्मूला आगे इस तरह से तैयार होती है कि हीट ट्रांसफ़र की जो क्यू हम कहते हैं तो Q A by A, A मतलब कि जो पूरा उसका area is equal to minus K D T by D X की जो यूनिट एरिया के अंदर कितना ट्रांसफ़र हो रहा है, तो heat transfer per unit area in X direction. कि जैसे मैंने अभी जो ग्लास रोड यहाँ पे ड्रॉ किया कि कोई यूनिट एरिया के अंदर, यूनिट एरिया के अंदर हीट ट्रांसफ़र कोई प्रॉपर डायरेक्शन के, समझो कि ए से लेकर बी डायरेक्शन के अंदर हीट ट्रांसफ़र हो रही तो वो, और यहाँ पे जो के है उसको थर्मल कंडक्टिविटी कहा जाता है और जिसका यूनिट है W by M degree Celsius और A measure of how fast heat flow through the material, और ये मेजर करके देगा कि कितनी फास्ट जो हीट ट्रांसफ़र होगी किसी मटेरियल के अंदर। But we usually use the value of average temperature, but हम यूजुअली एवरेज टेम्परेचर को कैलकुलेट करते हैं। Q can have a X, Y and Z components, it is vector quantity. तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट मेन आपको ये के याद रखना है और इसका ये unit British thermal unit पर H into feet into Fahrenheit, ये एक आपको याद रखना है। And, uh, W by M degree Celsius की जो डब्ल्यू की जो वॉट कहते हैं हम, कि जो हीट का जो यूनिट है वो, तो ये यहाँ से MCQ पूछा जाता है कि जो हमने अभी हाईलाइट किया है। तो इतने पॉइंट्स अच्छे से याद रखो कि थर्मल कंडक्टिविटी आगे और भी हम डिटेल में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, वहाँ पे भी ये आने वाला है, इसलिए अभी ये पॉइंट जो है वो अच्छे से याद रखें, दिस वन। आगे सॉल्व करते हैं question for the thermal energy radiation radiated by black body radiator per second per unit area is proportional to the fourth power of the absolute temperature and is given by Fick's law, Griffin's law, Fourier's law और Stefan Boltzmann law. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है कि thermal energy radiated by black body, कि जो ब्लैक बॉडी होती है उसके द्वारा समझो कि जो थर्मल एनर्जी रेडिएशन हो रही है पर सेकंड पर unit area is proportional to fourth power of absolute temperature. तो ये स्टेटमेंट किसने दिया था? तो उसका सही आंसर है Stefan Boltzmann law. This is the very very most IMP question, Stefan Boltzmann law. ये वाला पॉइंट अच्छे से आपको याद रखना है। तो Stefan Boltzmann's law, the thermal energy radiated by black body radiator per second per unit area is proportional to the fourth power of the absolute temperature and is given by Stefan Boltzmann's law. तो ये है स्टीफन बोल्ट्ज़मैन्स का लॉ का statement, P by A is equal to sigma T raise to four, कि fourth power of absolute temperature की फोर्थ टी का ऊपर फोर्थ पावर है और ये है सिग्मा। तो सब देखते हैं कि सिग्मा की वैल्यू है 5.6 seven zero three x into means into ten raise to minus eight watt per metre square kelvin for. तो यहाँ पे P मतलब कि net radiated power, A means radiating area, जो डेल्टा जो हम कहते हैं वो स्टीफन्स का कांस्टेंट है, E जो है वो एमिसिटिविटी कि one for ideal radiator, T means temperature of radiator and T C temperature of surrounding. तो यहाँ से कौन सा MCQ एक और पूछा जा सकता है कि what is the value of this Stefan's constant. तो that is 5.67, 5.67 into ten raise to minus eight watt per metre square kelvin fourth power. तो ये है उसका मेन स्टेटमेंट। तो स्टीफन बोल्ट्जमैन को लॉ को अच्छे से आपको याद रखना है प्रायोरिटी के बेस में। Question number five, what is the specific heat capacity. यहाँ पे डायरेक्टली डेफिनेशन पूछे कि the specific heat capacity of material is amount of energy required to raise 1 kg of material by 1 degree Celsius. Second जो ऑप्शंस दिया है उसमें सिर्फ चेंज किया है कि 1 kg of the material by 1 degree Celsius, यहाँ पे 1 kg of material by 100 degree Celsius किया है। ऑप्शन सी में 1 kg of material by 10 degree Celsius and option D में 100 gram of material by 1 degree Celsius. तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की डेफिनेशन यहाँ पे पूछी है कि specific heat capacity of material is amount of energy, कि अमाउंट ऑफ एनर्जी कि जो हमें चाहिए to raise 1 KG of the material by 1 degree Celsius. तो उसके चार अलग-अलग ऑप्शन सेट किए हैं, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन फर्स्ट कि आपके पास जो भी मटेरियल है उसका जो टेम्परेचर है वो आपको 1 डिग्री जितना इंक्रीज करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि the specific heat capacity of a substance is the amount of energy required to raise the temperature of 1 kg of the substance by 1 degree Celsius. सिर्फ 1 डिग्री जितना हमें टेम्परेचर उसका इंक्रीज करना है और वो सब्सटेंस का जो वेट है वो 1 किलोग्राम है।
तो उसके लिए जितनी हमें एनर्जी चाहिए उसको कहा जाता है specific heat capacity. Specific heat capacity यह है उसका formula, C is equal to delta E divided by M into delta theta. तो delta E is equal to M C into delta theta होता है कि जहाँ पे M is equal to mass की जो हम किलोग्राम में लेते हैं कि किलोग्राम के अंदर उसका weight, mass, specific heat capacity कि जे कि जिसको सी कहते हैं उसका यूनिट खास याद रखो, जे पर जे मतलब कि joule per kilogram degree Celsius. Delta E change in thermal energy जो जूल में मेजर होती है and delta theta change in temperature degree Celsius के अंदर। तो वन डिग्री सेल्सियस जितना टेम्परेचर जब हमें राइज करना है किसी भी मटेरियल का और उसके लिए जो हमें एनर्जी चाहिए, मटेरियल के एनर्जी चाहिए, उसको हम कहते हैं specific heat capacity. The specific heat capacity of water is 4200 joule per kilogram per degree Celsius. तो this is your very very most IMP question pinpoint. This means it take 4200 joule to raise the temperature of 1 kg of water by 1 degree Celsius. के हमारे पास समझो कि एक किलोग्राम जितना पानी है और उसका टेम्परेचर मुझे एक डिग्री जितना इंक्रीज करना है तो मुझे इतनी एनर्जी जो है वो प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो उसके कारण उसका जो टेम्परेचर है वो एक डिग्री इंक्रीज होगा। कि समझो कि उसका टेम्परेचर है 37 डिग्री सेल्सियस और 37 से मुझे करना है 38 degree Celsius, 1 degree Celsius temperature increase करना है। उसका वेट 1 केजी है तो मैं हीट कितनी अप्लाई करूँगा यहाँ पे डेल्टा ई, तो डेल्टा ई रहेगा 4200 जूल जितनी एनर्जी मैं अप्लाई करूँगा तो उसका टेम्परेचर 37 से राइज होके 38 होगा। अगर 2 डिग्री जितना इंक्रीज करना है तो मुझे अगर 2 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करना है तो उसका डबल करना पड़ेगा, तो वो हो जाएगा 8400। तो इस तरह से ये रिलेशनशिप आपको याद रखनी है। तो energy is equal to mass into specific heat capacity, temperature change, energy in measure in joule, mass is measure in kilogram and temperature is measure in Celsius and specific heat capacity is measure in joule per kilogram per Celsius. तो ये है उसका main unit. Question 6, using the specific heat capacity of water, how much energy is needed to increase the temperature of 600 gram of water by 80 degree Celsius in kettle? और options are Three lakh one thousand eight hundred joule, two lakh one thousand six hundred joule, one lakh nineteen hundred joule और फोर लैख फोर्टीन हंड्रेड जूल। तो ये मैथमेटिकली कैलकुलेट करना होगा। सही आंसर मैं आपको भी बता देता हूँ, ऑप्शन है बी उसका सही आंसर। तो जो हमारे पास जो वैल्यूज़ है कि हाउ मच एनर्जी नीडेड, तो हमें डेल्टा ई की वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करनी है। Temperature of 600 gram of water, तो जो वेट जो दिया है, जो वैल्यू होती है एम की, वो यहाँ पे है 16 ग्राम। फिर जो हमें टेम्परेचर चेंज जो करना है वो है 80 डिग्री सेल्सियस की जो डेल्टा थीटा जो हम कहेंगे, डेल्टा थीटा वो यहाँ पे दिया है 80 डिग्री सेल्सियस। ये ग्राम में है इसलिए मुझे किलोग्राम करना होगा, तो वो होगा 0.6 किलोग्राम। और जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की वैल्यू तो यहाँ पे दी ही है 4200, तो उसके अकॉर्डिंग टू सब अब हमारे पास है वैल्यूज, तो delta is equal to M C into delta theta. M की वैल्यू 0.6 यहाँ पे ऑलरेडी दी हुई है, छः छः सौ ग्राम लिखा है इसलिए उसका किलोग्राम होगा 0.6 के जी। सी की value specific heat capacity of water की जो है 4200। डेल्टा थीटा यहाँ पे दिया है हमने ऑलरेडी 80 डिग्री सेल्सियस, तो उसका आंसर सिंपली आप कैलकुलेट करोगे तो two lakh one thousand six hundred उसका आंसर रहेगा। तो ये है कैलकुलेशन ऑफ दिस क्वेश्चन कि इतनी जूल हमें एनर्जी चाहिए ये MCQ के अंदर। तो डेल्टा ई का आंसर है two lakh sixteen hundred joule. Question number 6, how does heat travels through the space? Options are infrared waves, microwaves, X-ray और गैमा रेज। तो इसका सही आंसर है इंफ्रारेड वेव्स। तो स्पेस कि there are no particle between the sun and earth, कि जो हमारा सूर्य है वहाँ से हमारे पृथ्वी के तक जो एनर्जी जो पहुँचती है due to this infrared waves, because वहाँ पे मीडियम के कोई पार्टिकल नहीं है स्पेस के अंदर, so the heat can not travel by conduction और कन्वेक्शन। कि कंडक्शन और कन्वेक्शन होने के लिए जो कोई मीडियम चाहिए, कोई पार्टिकल्स चाहिए, वो प्रेजेंट नहीं है, जिसके कारण हीट जो ट्रैवल्स होती है through this infrared waves. There are similar to the light waves and are able to travel through the empty space. और उनके पास एबिलिटी होती है ट्रैवल करने की थ्रू द एम्प्टी स्पेस। तो ये I R को अच्छे से याद रखिए कि इंफ्रारेड वेव्स के कारण सूर्य से जो गर्मी हमारे तक पहुंचती है, because there are no particles between the sun and earth. Question number 7, the unit of rate of heat transfer, watt, pascal, joule और न्यूटन। तो सही आंसर है वॉट। तो watt the unit of, uh, heat transfer, कि जिसका कहा जाता है joule per second, joule per second it means the watt. तो ये है Q is equal to H into delta T, जहाँ पे Q is the local heat flux density, watt into meter, uh, minus 2 means watt per meter square, H is the heat transfer coefficient कि जिसको watt per meter square into kelvin लिखा जाता है, डेल्टा टी टेम्परेचर डिफरेंस की जो हम मेजर करते हैं कैल्विन के अंदर, कि joule per second also known as a watt, कि हीट ट्रांसफर का यूनिट। तो unit of heat transfer is joule, but rate of heat transfer is joule per second. Rate of heat transfer और हीट ट्रांसफर दोनों के बीच में डिफरेंस है कि हीट ट्रांसफर जो है उसका यूनिट जूल, बट जब आप रेट की बात करते हैं तो उसके अंदर सेकंड हमें इन्वॉल्व करनी पड़ेगी टाइम, तो वो रहेगा जूल पर सेकंड। तो this is very very most I M P MCQ point. Next question number 8, which substance has a highest thermal conductivity, silver, ice, aluminium और डायमंड? तो उसका सही आंसर है, तो हमारे पास चार अलग-अलग ऑप्शन है कि हाईएस्ट थर्मल कंडक्टिविटी, हाईएस्ट कैसा कौन सा सब्सटेंस है कि सिल्वर ऑप्शन है, आइस है, एल्यूमिनियम एंड डायमंड, ये चारों में से ऐसा कौन सा सब्सटेंस है कि जिसकी थर्मल कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा, कि जिसको हम कहते हैं हाईएस्ट, तो उसका आंसर है डायमंड।
तो यहाँ पे कुछ स्टेटिस्टिक्स है हमारे पास कि डायमंड की जिसकी थर्मल कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा है और वो है 2300 वाट पर मीटर इंटू सेल्सियस। यहाँ पे हम करेक्शन कर लेते हैं। ओके, सो यहाँ पे हमने करेक्शन कर लिया है। डायमंड की जो थर्मल कंडक्टिविटी 2300 वाट पर मीटर इंटू सेल्सियस की। यहाँ पे हमारे पास जो टेबल है वो आपके लिए है वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी कि इसमें से एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं कि लाइक यहाँ पे मटेरियल और उसकी थर्मल कंडक्टिविटी के वैल्यूज है कि डायमंड 2300, सिल्वर का है 430, कॉपर का है 400, गोल्ड का है 320, एल्यूमिनियम का है 240, आयरन 80, ग्लास का सिर्फ 0.8, ब्रिक्स का 0.7, वाटर का 0.61, वुड 0.7, हीलियम 0.15 एंड एयर 0.026। तो आप देखिए कॉपर का थर्मल कंडक्टिविटी अच्छा है और इजीली अवेलेबल होता है, इसलिए हम इलेक्ट्रिक वायरिंग के अंदर कॉपर को यूज़ करते हैं बिकॉज गोल्ड एंड सिल्वर तो काफ़ी कॉस्टली हो जाएगा as well as also the diamond, इसलिए जो कॉपर है एल्यूमिनियम है वो ज़्यादा प्रीफर किए जाते हैं इलेक्ट्रिक वायरिंग के अंदर बिकॉज उनकी जो थर्मल कंडक्टिविटी अच्छी है। डायमंड सिल्वर के कंपेयर में कम है, बट डायमंड और सिल्वर यूज़ करना काफ़ी जो है वो कॉस्टली पड़ जाएगा बिकॉज डायमंड के भी हम वायर्स नहीं बना सकते, ना ही हम सिल्वर या गोल्ड के कि जो इलेक्ट्रिक वायरिंग के अंदर यूज़ हो। बट एग्जाम के अंदर ये टेबल आपके लिए है very very most IMP. Question number 7, HVAC system includes the which one? Height, volume and air conditioning, height, volume and air compressing, heating, ventilation and air conditioning, heating, ventilation, air movement, cooling. तो सही आंसर है H, V, A and C, मतलब कि heating, ventilation and air conditioning. तो एच वी ए सी जो सिस्टम है वो अलग-अलग फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर बनाया जाता है to control the environmental in which it works. कि जो अलग-अलग फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री या फिर कोई प्लांट डेवलप करते हैं, प्लाइलोन प्लांट, तो वहाँ पे हीटिंग के लिए proper arrangement, ventilation and air conditioning के सिस्टम सेटअप की जाती है। It is achieved by the controlling the temperature of room through heating and cooling. It also control the humidity level, कि ह्यूमिडिटी भी कंट्रोल करके देती है आपको रूम में in the environment by controlling the movement and distribution of air inside the room. कि रूम के अंदर जब आपको टेम्परेचर सेटअप करना है, हीटिंग करना है या फिर कूलिंग या फिर उसकी ह्यूमिडिटी सेटअप करनी है, तो उसके लिए ये सिस्टम जो है वो लगाई जाती है किसी भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर during the manufacturing.
Question number 10, specific heat of ice is 82 joule per gram into Celsius, 334, 4.18 और 2.11। तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। तो इसमें भी आपको एक टेबल याद रखना है ये वाला, कि मटेरियल और उनके स्पेसिफिक हीट के जो वैल्यूज़ की जो सॉलिड वाटर की जो आइस लिखा है 2.11 joule per gram into Celsius, liquid water का वो होता है 4.18, वाटर वेपर का 2, ड्राई एयर का 1, बसाल्ट का 0.84, ग्रेनाइट का होता है 0.79, आयरन का है 0.45, कॉपर का है 0.38 एंड लीड का है 0.13। वैसे ही यही वैल्यू जब आप केल्विन में देखते हैं तो वाटर 4186, आइस का 2090, स्टीम का 2010, एल्यूमिनियम 900, आयरन 448, ग्लास का होगा 837, कॉपर 387, मर्क्यूरी 138 एंड गोल्ड 129। तो ये दोनों टेबल आपके लिए है very very most I M P, very very most I M P. तो इसको अच्छे से आप तैयार करिए। तो ये थे हमारे आज की टेस्ट सीरीज। ऐसे ही और क्वेश्चन सॉल्व करिए। Solve such more MCQ with proper solution and explanation in our online test series available on PHARMAROCKS mobile application, just rupees 100 a subscription charge. कि 100 रुपीज़ के अंदर एक साल तक आप ऐसे ऑनलाइन टेस्ट सॉल्व करते पाओ, पाओगे PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS, एंड्रॉयड यूज़र है तो Android app, Apple iPhone user है तो ऐप स्टोर पर से। लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी।